अस्सलाम वालेकुम and welcome to your own channel. कैसे हैं आप सब और आपका रमज़ान कैसा गुजारा है? आज मैंने कोई भी वीडियो नहीं बनानी थी क्योंकि मेरा कुछ दिल नहीं कर रहा था और मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं थी। लेकिन आज कुछ ऐसा हुआ कि I really wanted to make a video and show you something. बात बहुत छोटी सी है, लेकिन अगर आप बहुत नोटिस करें तो बात इतनी भी छोटी नहीं है। बात यह है कि आज मेरी तबीयत ठीक नहीं थी और मैंने सोचा था कि मैं अपने लिए बहुत ही कुछ थोड़ा बहुत बनाऊंगी, मतलब कुछ थोड़ा बहुत, मुझे बेसन की रोटी पसंद है तो मैं वो बनाऊंगी और साथ में पानी से रोटी रोज़ा खोल लूँगी। कुछ दिन पहले हमारे घर में आई थी एक देगी बिरयानी। मुझे देगी बिरयानी या देगी पुलाव बहुत पसंद है और सभी को पसंद होते हैं क्योंकि उनका एक जो टिपिकल टेस्ट होता है वो बहुत ज़बरदस्त होता है। तो इत्तफ़ाकन मैं नहीं खा सकी और इसकी मैं शिकायत करी थी अपनी मदर के साथ कि मैं बिरयानी नहीं खा सकी। तो आज क्या हुआ कि आज चूँकि मैं कुछ भी अफ्तारी बनाने के मूड में भी नहीं थी और आज कोई घर पे भी नहीं था और अफ्तारी कोई बनी भी नहीं थी, तो मैंने सोचा था कि चलो वैसे ही बस आज खाना पूरी की जाएगी। लेकिन आप अल्लाह ताला का करना देखें, अल्लाह ताला का इंतज़ाम देखें कि आज स्ट्रीट में जितने लोग थे उन सब ने अफ्तारी भेज दी और कोई ऐसी मामूली अफ्तारी नहीं, बहुत आउटस्टैंडिंग अफ्तारी। तो I wanted to show you this. ये देखिए, ये देखें, मैं इस अफ्तारी के सामने अभी बैठी हुई हूँ और मैं यही सोच रही थी कि इंसान जो चाहता है इंसान, और ये एक ऐसा छोटी सी बात है जो मैंने बहुत दफ़ा नोटिस की है और मैंने चाहा कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ कि आप अपनी नीयत साफ़ रखें और आप अल्लाह ताला से हर चीज़ मांगें, हर चीज़ मांगें और बजाय ये सोचे बगैर कि ये आपको मिलेगी कि नहीं मिलेगी, आपने ये ईमान रखना है अपना कि आपको मिलेगी और वो आपको मिल जाती है। और मेरे साथ ऐसा बहुत दफ़ा हुआ है कि जब मेरा कुछ खाने को दिल कर रहा होता है वो एक दो दो तीन चार दिनों में हमारे घर किसी न किसी फॉर्म में पहुंच जाता है। जैसे एक दफ़ा मुझे आ, आ, मिठाई में गुलाब जामुन अच्छे लगते हैं तो गुलाब जामुन का मेरा दिल कर रहा था <clears throat> और कुछ दिनों में दो तीन दिन में कहीं से गुलाब जामुन आ गए, किसी के घर से गुलाब जामुन आ गए and I was so happy के इस तरह से मेरे साथ बहुत सारे इवेंट्स हो चुके हैं। और मैं बिरयानी की फरमाइश कर रही थी और मैं बिरयानी की बात कर रही थी, एक दो दिन पहले मैं ये बात कर रही थी कि मेरा बड़ा दिल करता है और आज देगी बिरयानी आ गई है और इसके साथ हलीम आया। हलीम के बारे में मैं कल सोच रही थी और हलीम भी आ गया। तो आप ये देखें कि आप जो सोचते हैं अल्लाह ताला कैसे पूरा करता है। और चूँकि मेरे साथ ये कई बार हो चुका है तो मैं इस चीज़ पर फर्म बिलीव करती हूँ कि अल्लाह ताला से आप कुछ भी मांगो मिलता है, कुछ भी मांगो मिलता है। और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला से मैंने जब भी कुछ मांगा है तो वो मुझे मिला है, सूनर और लेटर। और जो चीज़ें नहीं मिली वो शायद मिलना हमारे हक़ में नहीं होती, या उनकी जगह अल्लाह ताला रिप्लेसमेंट भेज देता है, या वो चीज़ें अभी पूरी होनी होती हैं।
तो इस बिलीफ के साथ मैं सिर्फ ये छोटी सी एक चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहती थी, ये छोटी सी वीडियो बनाना चाहती थी आ, सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि देखें मैं यहाँ पे आ, ये सोच रही थी कि मैं या बेसन की रोटी बना लूँगी या पानी के साथ रोज़ा खोलूँगी, रोज़े का क्या है, रोज़ की बात है। और आज इतनी अफ्तारी आ गई कि मेरी तो ईद हो गई। तो मैं यहाँ बैठी हुई हूँ डाइनिंग टेबल पे और मैं करने लगी हूँ अब अपनी अफ्तार, और अफ्तारी का टाइम ऑलमोस्ट हो चुका है। आप भी चाहिए अफ्तारी कीजिए और अल्लाह ताला से हर चीज़ मांगिए। और फिर जब चीज़ें मिल जाती हैं और बिन मांगे मिल जाती हैं या सरप्राइजिंगली मिल जाती हैं तो उनको नोटिस किया करें और उन पे शुक्र अदा किया करें, क्योंकि ये ऐसी बातें होती हैं कि हम हमारी लाइफ में बड़ा कुछ हो रहा होता है, we we don't really you know notice these things कि हमें क्या मिल रहा है और क्या नहीं मिल रहा। तो हर एक एक चीज़ को नोटिस किया करें। और ये जैसे आज मेरे साथ हुआ है, आई एम वेरी हैप्पी और मैंने अल्लाह ताला का बहुत शुक्र अदा किया कि तूने किस तरीके से इंतज़ाम कर दिया है। तो आप भी, आपकी लाइफ में भी कुछ छोटी मोटी चीज़ें होती हैं तो आप ज़रूर अल्लाह से शुक्र अदा किया करें और अल्लाह ताला से ज़रूर मांगा करें। और आज का मेरा यही मैसेज था जिसके लिए मैंने वीडियो बनाई और मैं सोचा कि मैं आप लोगों के साथ ये बात ज़रूर शेयर करूँगी। अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफ़िज़।